हेलो फ्रेंट्स नमस्ते कैसे हैं आप सभी मुझे कॉमेंट्स आ रहे थे कि जो आइटम्स क्लीन हो चुकी है क्लीन स्टॉप की वीडियो बनाओं तो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए यह वीडियो लेकर आई हूँ यह सबसे पहले यह वाइट आइटम्स है यह अन शेपट शेल स्टोन उनकी लेयर्स है जो क्लीन हो चुकी है यह पार्स जिसमें से दो यूज हो चुकी है एक्चुली कंज्यूम हो चुकी है यह किट कैट है इसमें यह ट्राइंगल ट्राइंगल के भी दो पार्ट है यह एक रहा यह थोड़ा गिर गया था तो ब्रेक हो गया था इसका कॉर्णर रखने में यह किट कैट है वाइट यह वह एक यहलो कोटिड वाइट बार्स हैं जिनके भी रिसेंट मैंने क्लीनिंग की थी कि यह दो अंशेफ्ट और सॉरी दो शेल स्टोन जो है यह यह यहलो कोटिड वाइट आइटम्स की जो इसमें की थी वह वाले हैं स्क्वेर शेफ्ट और यह पहले मैंने इसकी क्लीनिंग की थी ट्राइंगल के साथ यह वह वाला है कि यह वाइट किट कैट है मीनी किट कैट यह यह यहलो कोटिड स्लेट पैंसिल्स है कि यह ब्लैक आइटम्स है इसलेट पैंसिल्स है यह वह बार्स है जो क्लीन की थी यह किट कैट है कि यह ड्राइग होकर थोड़ा इसमें ग्रेश लुक आता है कि यह नॉर्मल साइज्ड बिक साइज कह सकते हैं इसको किट कैट है कि यह अन्शेप्ड जो वन नहीं तो केजी से अबव शेल स्टोन था अन्शेप्ड यह उसकी लेयर से इस यह ब्लैक स्कॉरेशेप्ड शेल स्टोन यह ट्राइंगल जो था बिक साइज्ड उसकी दो लेएर्स विसके टीन लेयर साथ तीन लेयर से सारी ब्लैक आइटम्स और अब आती है भारी रेड़ आइटम्स की यह रेड़ स्लेट पैंसिल्स यह अन्शेप्ट जो पीसिस थे उनकी लेयर्स है रेड़ के यह किट कैट है मिनी किट कैट यह नॉर्मल साइज जो किट कैट होती है यह जो यलो वाला है इस पर यलो पार्ट दिख रहा है यह इस पर लेयर थी जो थोड़ा ब्राउनिश सा लगता है और यह इसके अंदर है पूरा तो ग्रिटी नहीं था इसलिए मैंने इसको और ज्यादा नहीं हटाया यह डर्टी नहीं है एकदम ग्रीन है यह स्क्वेर ट्राइंगल जो था रेड जो बहुत ज्यादा थिक ता लेकिन यह हाफ से भी कम रह गया क्योंकि इसकी काफी मोटी परत इसकी ग्रीटी थी जो मैंने निकाल दी थी यह टू अंशेप बिक साइस अंशेप शेल स्ट्रॉंस है यह ड्राय है इसलिए अभी आपको कलर इनका थोड़ा डिफरेंट लग रहे है यह वेट होके बहुत ही सुंदर हो जाते हैं तो यह मुझे कहा था कि मैं वीडियो अपलोड करूं जो स्टॉक क्लीन हो चुका है तो देखिए फ्रेंट्स यह मेरा अभी और वीडियो अपलोड करनी हैं बनानी हैं मैं एक्चुली कुछ और इश्यूस हैं हेल्थ का भी लगा लो कुछ फैमिली में कि आया गया लगा हुए घर पर तो नहीं हो पारा पोड़ा सा बस आप मुझे रेगुलर होने का मुक्त दीजिए मैं जल्दी आपकी चॉइस की सभी चॉइस की वीडियो लेकर आऊंगी मेरा खुद बहुत मन कर रहे कि मैं जल्दी से क्लीनिंग वीडियो बनाऊ तो फ्रे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले आपका प्यार आपके सपोर्ट की निचे बहुत जोड़त है ठीक है फ्रेंड्स जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो क्लीनिंग वीडियो होगी बाइबाइबाइब